ssc phase 12, ssc phase 12 2024, ठीक है। अब एक अभी गाना नहीं आया था, मैं नहीं तू कौन बे, हाँ तक नहीं, मैं नहीं तो कौन बे, धमकी दे रही थी, मैं नहीं तो कौन भी था ना। इस बार यही 2024 का रहा है कि मैं नहीं तो कौन भी। अगर इस बार नौकरी नहीं लिए तो फिर नहीं, आप प्रतिभाशाली हैं तो एक जो टैलेंटेड स्टूडेंट होते हैं उसके लिए एक सीट काफ़ी होती है। लेकिन क्या होता है ना कि जब देखेंगे ना किसी चीज़ की भीड़ ज़्यादा होती है ना तो गधे भी उसमें पास हो जाते हैं। या कहने का सेंस अलग है, आप पढ़ोगे नहीं तो पास नहीं होगे, ऐसा मत सोचना, ठीक है। हाँ, थोड़ी मेरिट लिस्ट इधर उधर थोड़ा बहुत जाता है क्योंकि वैकेंसी बहुत ज़्यादा है, बच्चे अलबला आ जाते हैं, कुछ फॉर्म भरा कुछ नहीं भरा, फॉर्म में भरने में ज़्यादा ध्यान दिया, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा इसके बारे में जानकारी दूं, it's a very very important आपके लिए, इससे बढ़िया मौका नहीं मिलेगा। ये ssc का जो है ये एक स्पेशल सर्विस टाइप होती है। जब भी नंबर ऑफ वैकेंसीज कम होते हैं पोस्ट में, रिटायरमेंट्स कम होते हैं, तो ssc अपने तरीके से एक तरह से इसको आप इमरजेंसी लैंडिंग बोल सकते हैं, ठीक है, आपातकालीन स्थिति में वैकेंसी निकालना। तो इसमें जो है वो 10,000 से ज्यादा पोस्ट है फेज 12 में। एक तो जो वैकेंसी आपकी आने वाली है वो मई में आएगी, ssc mts, CHSL और सीजीएल अप्रैल के लास्ट से स्टार्ट होगा और मई तक ये फॉर्म भराएगा और आपका पेपर अगस्त सितंबर में जाकर के सारा होगा। वो तो mts, CHSL और सीजीएल अभी तो उसकी चर्चा ही नहीं करनी है, तैयारी में खाली लग जाना है, ठीक है, वो तो आपका मई में आएगा। ये एक स्पेशल पोस्ट होते हैं, इसमें तीन तरह की पोस्ट निकली है। एक निकला है 10th बेस, एक निकला है 12th बेस और एक निकला है Graduation बेस। इसमें मास्टर डिग्री वाले भी हैं, ठीक है। तो ये दोनों जो पोस्ट्स हैं, अब ध्यान से सुना, क्लर्कियल पोस्ट है, ठीक है ना, मिनिस्ट्रियल में ही क्लर्कियल पोस्ट है, और ये जो है वो ऑफिसर ग्रेड की पोस्ट है, जैसे सीजीएल में होता है ना, तो ऑफिसर ग्रेड की ये पोस्ट है, ठीक है। और इसकी जो एज है 10th बेस की, ये 18 से 25 एज है इसकी, 18 से 25, 18 से 25 ईयर्स तक वाले बच्चे भर सकते हैं। इसमें जो एज है वो 18 से 27, 18 से 27 तक की भर सकते हैं जनरल कास्ट वाले। बाकी आप ओबीसी में 3 साल की छूट है, एससी एसटी में 5 साल की छूट है, और ये 18 से 30 की है Graduation वाले भी, और 18 से 32 मास्टर डिग्री वाले हैं। अगर आप मास्टर डिग्री किए हुए हैं तो आप वो भी फॉर्म भर सकते हैं, और भरना जरूर, क्योंकि मास्टर डिग्री के पोस्ट पे पोस्ट कम होते हैं, नंबर ऑफ पोस्ट ज़्यादा नहीं है, लगभग 170-75 सीटें हैं। लेकिन मास्टर डिग्री वाले क्या होते हैं ना, बूढ़ा आ जाता है, पका हुआ छात्र होता है, वो सब पढ़ाई छोड़ दिया है, उस पर ज़्यादा भारी बात, डिग्री, डिग्री का तो वैल्यू है ना। इसमें कितने स्टूडेंट्स मास्टर डिग्री किए हुए हैं, नहीं भरोगे। अब उसमें एक ही करेगा, बात समझ कि नहीं? एक आध वही ना बात है। तो उस पोस्ट सब में क्या होते हैं ना, चांसेस ज्यादा होते हैं, थोड़ा सा डिप्लोमेटिकली भी आपको हैंडल करना, फॉर्म आप सब भरना, ठीक है। तो इसमें जो है सो 18 से 32 तक मास्टर डिग्री वाले हैं, ठीक है। ये पहले आप समझ गए, एज मैंने आपको बता दिया। अब इसमें पैटर्न क्या है आप समझो, जबरदस्त पैटर्न है। अभी जो 10th 12th समय जो होता था, अभी जो मान लीजिए पैटर्न नया आया है ssc का, तो अभी देखेंगे कि क्वालिफाइंग क्या है। अभी आप नया में आया है ना क्वालिफाइंग क्या है, इसमें क्वालिफाइंग वगैरह कुछ नहीं है, मेरिट लिस्ट बेस है। इसमें जो है आपका मेरिट लिस्ट बेस, जी हाँ मेरिट लिस्ट बेस्ड है। तभी तो बोल रहा हूँ कि ये स्पेशल पोस्टेज है, अभी इलेक्शन है, समझ रहे हैं ना, वही है अभी लोकसभा का चुनाव को ध्यान में रखते हुए युवाओं का, आप युवा है तो मतदाता भी तो है, और असली मतदाता आप ही हैं, समझ गए ना। तो वही है, फायदा फायदा तो आपका भी फायदा। मैं पहले ही क्या बोला हूँ कि मान लीजिए लोग, बहुत लोग कहते हैं कि मंदिर बनाया, दो हॉस्पिटल बना देता, ये बनाता, बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन क्या होता है कि कोई भी उद्देश्य हो, भाई वही चाहता है कि हम प्रधानमंत्री बने इसी उद्देश्य से, लेकिन उससे हिंदू धर्म का कल्याण तो हुआ, कुछ तो उसका फायदा हुआ हमको। तो जब आप बड़े कर्म करते हैं तो छोटे मोटे ऐसी चीज़ें आ जाती है, तो आपको ये फॉर्म भरना है। इसमें है क्या, एक ही पेपर होगा, ठीक है, आप ध्यान सुनना। इसमें टोटल जो क्वेश्चंस होंगे, टोटल क्वेश्चंस जो होंगे वो होंगे 100, ठीक है, और टोटल मार्क्स जो होगा वो होगा 200। पहले वाला पैटर्न आप जानते थे, अभी जो 2019-20 ssc का जो पहला पैटर्न था ये वही पैटर्न है, इसमें बदलाव नहीं हुआ है, ठीक है। क्वेश्चंस टोटल कितने होंगे 100 और मार्क्स कितने होंगे 200, 200, यानी कि एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा, 2 मार्क्स का। और नेगेटिव मार्किंग जो है वो 0.5 है, 0.5 है। इसकी मेरिट लिस्ट जो जाएगी, जो मैं आपको बताता हूं, एवरेज मेरिट लिस्ट जाएगी 70 से 80% के बीच में। लेकिन आपको मैंने यही समझाया है कि कभी भी मेरिट लिस्ट के चक्कर में नहीं पड़ना है। आपका काम है पूरी सब्जेक्ट में, चाहे वो मैथ हो चाहे इंग्लिश हो। और इसमें जो क्वेश्चंस है 100, वो 25 का मैथ है, 25 की इंग्लिश है, 25 का रीजनिंग है और 25 का जीके जीएस है। एक पेपर होगा, मेरिट लिस्ट बनाओ और इस पे फोकस ज्यादा मत करना कि 70% या 80% लाएंगे तो नौकरी लेना ही नहीं, कभी नहीं। ये माइंड में रखना भी मत। ये मैं सिर्फ आपको नॉलेज भर के लिए दिया हूं, ये आपके काम की चीज नहीं है, ये गवर्नमेंट का काम है। आपका काम है किसी भी चीज को 100% सीखना, चाहे वो मैथ हो, चाहे वो इंग्लिश हो, चाहे वो रीजनिंग हो, चाहे जीके जीएस हो। आप ये सोचिए कि मुझे 100% करना है। जब आप 100% का एटीट्यूड बनाएंगे ना तो एग्जामिनेशन हॉल में एटीट्यूड खिसकेगा। अब बात को समझ है ना, वो मनोदशा एग्जामिनेशन हॉल में नहीं होती है। इसलिए हमेशा क्या सोचना है कि एक भी क्वेश्चन नहीं छूटना चाहिए। ऐसे पढ़िए, चाहे मैथ हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे जीके जीएस हो, तब क्योंकि आप वहां से खिसकेंगे। एग्जामिनेशन आपको घर पे 25 क्वेश्चन बन जाएगा, लेकिन वही क्वेश्चन एग्जामिनेशन हॉल में पूछ देगा तो आपको गड़बड़ा जाएगा।
वो आप बाईस बना के आ जाओगे, इक्कीस बना के आ जाओगे। अब माइंड अंडर प्रेशर में रहता है ना, इसलिए इस पे चक्कर कभी मत आप रखना है, आपको हमेशा किस पे रखना है, हंड्रेड परसेंट करना है। और इसका पेपर जो होगा मैं आपको बताता हूँ, मई जून में होगा इसका पेपर, अभी तक के अनुसार वो जो दिया हुआ है इसका डेट। और ये जो फॉर्म भराएगा वो भी मैं बताता हूँ, एक फरवरी से आपका ये Notification Out हो गया है, वन फैब से स्टार्ट होगा, अट्ठाईस फरवरी तक जाएगा। एक फैब से आपका फॉर्म भराएगा और ये ट्वेंटी एट फैब तक आप फॉर्म भर सकते हैं। और फॉर्म कभी भी जो भरना, कोई भी एग्जाम का, ध्यान रखना, दो चार दिन रुक जाना, दो ही चार दिन, ये नहीं खाली देख लिया हाँ एक फरवरी को वैकेंसी आ गया है, निकल गए मामा गांव, होली पर निकल गए हैं, भाभी संग होली खेलेंगे, होली खेले रघुवीरा, ठीक है। और जब बच्चे फॉर्म कब भरते हैं जानते हैं, कब फॉर्म भरते हैं? अट्ठाईस को लास्ट डेट है, भरेगा पच्चीस को, छब्बीस, अट्ठाईस को रात के बारह बजे खत्म होने वाला है, ग्यारह बजे भरने के लिए निकला है फॉर्म, बड़ा जोश आ गया, मन में आ गया, फाड़ देंगे SSC को इस बार, छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। अब वो ढूंढ रहा है, कभी भी मत करना। होता क्या है, ठीक है, ये अंदर की बातें बता रहा हूँ। होता क्या है इसमें कि आप देखिए, जो आप जानते हैं इतनी मान लीजिए दस हजार प्लस इसमें वैकेंसी, जानते हैं कितने बच्चे कम से कम फॉर्म भरेंगे इसमें, कम से कम, कम से कम बढ़ा पचास लाख, ये मैं कम बोला हूँ, पचास, जो हकीकत है, मैंने कभी झूठ नहीं बोला छात्रों के समक्ष, जरूरत नहीं मुझे पड़ी, जो सत्य है हम आपको बताएंगे, सांच को आंच नहीं, ठीक है। पचास लाख से ज्यादा ही फॉर्म भरेंगे, होगा दस ही हजार को। तो क्या होता है ना, आप गौर कीजिए, जब आप फॉर्म भरते हैं तो इसका ना एक साइबर डिपार्टमेंट होता है, सॉफ्टवेयर डिपार्टमेंट, तो उसमें कर-, कर्मचारी होते हैं, उसका इतना माथा सरदर्द रहता है, पचास लाख फॉर्म को एक महीने के अंदर अरेंज करना है, मामूली बात सोच रहे कितना काम उसके ऊपर है। उसमें क्या होगा ना, थोड़ा सा भी आपका ना मार्क्स परसेंटेज इधर दे दिया या ये इधर कर दिए, थोड़ा फोटो धुंधला दिख गया, कोई पीने डल गया ना, एक सेकंड नहीं लगेगा आपका फॉर्म फटाक से रिजेक्ट कर देगा, आपको पास एक मैसेज आएगा आपका फॉर्म रिजेक्ट कर गया। तो फॉर्म को भी भरना कब चाहिए, दो चार दिन के बाद और एक हफ्ता के भीतर। लास्ट में कभी भी कोई फॉर्म भरना, रिजेक्शन होने के चांसेस बहुत ज्यादा होते हैं। बात समझ रहे हैं? Are you getting my point, what I am trying to say? बुद्धि से काम करना है, ठीक है ना। हाँ, आपके पास घी है भी, अगर घी निकालने के लिए दिमाग नहीं लगाएंगे तो घी नहीं निकलेगा। घी तो है, फंसा देते हैं, टेढ़ी कर देते हैं, सुने होंगे ना, टेढ़ी करनी पड़ती है, इसलिए बहुत तरीके से निकालना है इसका। और इसका पेपर जो है आपको वही बोल दिया हूँ, मई में जा करके होगा। अब आपको एक फरवरी से अपना फॉर्म भराएगा, दो तीन दिन आप फॉर्म भर जाएगा, और इसकी मैं ओरिजिनल साइट लिख देता हूँ आपको, नहीं तो पाकिस्तान वाला SSC ढूंढ लोगे, दूसरे वाले में फॉर्म भरा दिया और पाँच सौ रुपया भी ले लिया, ऐसे इसका चार्ज सौ रुपया नॉर्मल, ठीक है। और बाद में पता चला कि फॉर्म कहीं पाकिस्तान का भर लिए, तो इस्लामाबाद बुला रहा है पीटी देने के लिए। <laughs> इसकी जो ओरिजिनल साइट है, आजकल फेक साइट बहुत चलते हैं ना, आप जैसे ही डालोगे ना सीधे SSC पचास लाइन में एक साइट आएगा, कोई और पे फॉर्म भर के चले जाओगे, एक बच्चा भर दिया था ये लगभग छह महीने पहले की बात है, क्या कई बच्चे भर देते हैं, तो कहता फेक है, ऐसे कभी मत करना, ऑथेंटिसिटी नहीं। तो आप जो इसकी ओरिजिनल साइट है मैं लिख देता हूँ, H double T P S S S C dot N I C, extremely sorry, N I C dot in, ये ऑथेंटिक साइट है। जब भी कभी आपको चेक करना हो ssc का तो आप इसे चेक करो, ठीक है। और तैयारी में इसके लग जाना, ठीक है।
सारी पोस्ट के लिए एक एग्जाम होगा।
सबके लिए अलग अलग एक पेपर, स्किल टेस्ट हो जाएगा, ठीक, Graduation वाले वाले स्किल टेस्ट होगा। स्किल टेस्ट का मतलब समझते हैं क्या होगा, ये क्लियर है ना पूरा? है? हाँ, नहीं टाइपिंग के लिए तो इसमें खैर नहीं है, उसमें स्किल टेस्ट के लिए होता है ना, जैसे कि आपको ना एक तो मेरिट लिस्ट पहले बना दिया, अगर देखा कि मेरिट लिस्ट से बहुत सारे बच्चे आ गए हैं, वो उसके ऊपर निर्भर करता है। स्किलिंग टेस्ट का मतलब होता है, थोड़ा आप ये भी जान लीजिए, पहला पीटी तो आपको लेगा ही लेगा। अब इसमें क्या होता है कि मेरिट लिस्ट उसने बनाया, उसने एक गाइडलाइन अपना एक स्टैंडर्ड लाइन खींच दिया कि एट्टी, सेवेंटी फाइव परसेंट से जो भी बच्चे ज़्यादा होंगे उसका हम सिलेक्शन ले लेंगे। अब ऐसा भी होता है कि सेवेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा बच्चे, मान लीजिए पोस्ट है दस हज़ार, ले लिया पचास हज़ार, ले लिया दो लाख, समझ गए, तब वो स्किल टेस्ट करेगा, तब आपको एक पेपर के लिए बुला लेगा, तब उसमें क्या करेगा, आपको एक ऐसे या लेटर पूछ देगा, उसके ऊपर निर्भर करता है, स्किलिंग टेस्ट वो होती है। लेकिन मेन पेपर पहला क्या है, पहला क्या है, पहला ही मेन पेपर है, उसमें इतने मार्क्स उठा लो 85। आई बात समझ में? जब चरम पे रहेंगे तो टेंशन नहीं होती है, है ना, वो चीजें। तो स्क्रीन टेस्ट उसके ऊपर निर्भर करता है, दूसरा पेपर है ही नहीं। लेकिन अभी mts में क्या होता है, पहला पेपर दीजिए, दूसरा क्वालिफाइंग कीजिए, ऐसा बहुत प्रॉब्लम है। तो ये तो एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसका प्रोसेस बहुत जबरदस्त है, और एक ही पेपर ले रहा है, मैथ इंग्लिश रीजनिंग जी कीजिए साथ ही ले रहा है आप, ठीक है। चलिए।